जय हिंद दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप Aadhar card में घर बैठे करेक्शन करना चाहते हो ऑनलाइन, बिना किसी आधार केंद्र पर जाएँ तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इसके लिए आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने Aadhar card में पिताजी का नाम, address और पिन कोड, ठीक है, क्योंकि address और पिन कोड दोनों एक ही में आ जाते हैं। हम यहाँ पे address और पिताजी का नाम चेंज कर सकते हैं और इसके अतिरिक्त जैसे फ़ोटो, नाम, डेट ऑफ बर्थ कुछ भी चेंज नहीं होगा। इसके लिए आपके Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ पे अपने Aadhar card में ऑनलाइन घर बैठे करेक्शन नहीं कर सकते हो। तो देखिए, जिन लोगों के Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक है और जो लोग पिन कोड या फिर कोई address या पिताजी का नाम सुधार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें, ये वीडियो आपके बहुत काम का है। देखिए, यहाँ पे हमें करेक्शन करने के लिए सिंपल सबसे पहले मोबाइल या कंप्यूटर में गूगल पे सर्च करना है यू आई डी ए आई, ठीक है, यू आई डी ए आई। जब आप सर्च करोगे तो फर्स्ट नंबर पे हमें Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। इस वेबसाइट को हमें यहाँ पे ओपन कर लेना है। हम अपने अकॉर्डिंग अपनी भाषा को सिलेक्ट करेंगे। अभी फ़िलहाल मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए, हमारे सामने जो Aadhar card का पोर्टल है वो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब आपको ऊपर को स्लाइड करना है। यहाँ पे आपको किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जैसे कि डाउनलोड आधार। यहाँ पे हम डाउनलोड आधार पे जब क्लिक करेंगे तो आप लोग देखोगे कि अभी हमारे सामने Aadhar card को लॉगिन करने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे हमें सिंपल एक लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, इस पे हमें क्लिक करना है। अब देखिए, हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। इसमें हमें एंटर आधार नंबर में अपना आधार नंबर डालना है। ये जो कैप्चा दिया हुआ है इस कैप्चा को नीचे डालना है और आपको सेंड ओटीपी इस पर क्लिक कर देना है। अब आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में डालना है और आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, अब आप कुछ इस प्रकार से यहाँ पे वेबसाइट पे लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आपके Aadhar card का फ़ोटो भी शो होता है। अब हमें यहाँ पे पिताजी का नाम चेंज करना है और पिन कोड चेंज करना है, दोनों चीज़ चेंज करनी है। तो हमें यहाँ पे address अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अभी साइट हमारे सामने लोडिंग ले रहा है। तो दोस्तों, अब यहाँ पे हमें update Aadhaar online और head of family based address update, तो आपको यहाँ पे सिंपल update Aadhaar online इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, कुछ यहाँ पे गाइड किया गया है कि हमें कैसे क्या करना है। आपको सिंपल यहाँ पे प्रोसेस टू update आधार इस पे क्लिक कर देना है।
तो अब देखिए हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पे हम नाम को अपडेट नहीं कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ को अपडेट नहीं कर सकते हैं, जेंडर को भी अपडेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन address यहाँ पे हम अपडेट कर सकते हैं। और address का कोई लिमिट भी नहीं होता है, क्योंकि address हम समय-समय पर चेंज करते रहते हैं। नाम हम एक बार यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, किसी कारणवश गलत हो जाता है तो। डेट ऑफ बर्थ और हमारा जो जेंडर है वो भी हम यहाँ पे एक बार चेंज कर सकते हैं, ठीक है, किसी कारणवश अगर जो गलत हो जाता है तो। लेकिन address यहाँ पे अनलिमिटेड, तो आपको यहाँ पे टिक करना है address पे, प्रोसेस टू update आधार, इस पे हम क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कुछ करंट डिटेल्स आ जाता है, यानी कि जो करंट address होता है वो यहाँ पे हमें दिखाई देता है, जो कि हमारे Aadhar card में वर्तमान पता। ओके, तो अब देखिए हमें चेंज करने के लिए डिटेल्स टू बी अपडेटेड, यहाँ पे आपको अपडेट करना है। अब यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम या फिर कोई फीमेल है तो हस्बैंड का नाम यहाँ पे आप लोग लिखोगे केयर ऑफ में। ओके, केयर ऑफ में आप जैसे ही नाम लिखोगे तो आपका जो नाम है वो ऑटोमेटिक इंग्लिश में लिखोगे, नीचे आपका हिंदी में ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर हिंदी में नाम कुछ गलत आता है तो आप यहाँ पे, अ, उसे चेंज कर देना। ओके, ऑप्शनल है, आप उसे चेंज कर सकते हो। ऊपर को जाएंगे, यहाँ पे हमें देखिए पिन कोड का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे हमें अपना जो भी पिन कोड है वो कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट कर देना है। जैसे पिन कोड सिलेक्ट करोगे आपका जो भी, आ, यानी कि स्टेट है वो आपका आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट वगैरह सब कुछ। अब देखिए आपको यहाँ पे विलेज, टाउन, सिटी, आपको अपना विलेज है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी विलेज हो आप उसे सिलेक्ट कर लेना। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपको, आ, ये जो एरिया लोकेलिटी फैक्टर है, इसमें आप अपना क्षेत्र यानी गांव वगैरह का जो नाम है वो यहाँ पे लिख देंगे। जैसे कोई किसी नगर पे रहता है तो यहाँ पे आप अलग से डाल सकते हो, लैंडमार्क वाले में भी आप डाल सकते हो, वरना इसे आप ऑप्शनल है ब्लैंक भी छोड़ सकते हो, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका जैसे कि घर, भवन, अपार्टमेंट जो भी आपका कोई है जैसे प्रसिद्ध है तो आप यहाँ पे डालते हो अपने address में, तो आपको यहाँ पे डाल देना है और अपने अकॉर्डिंग आपको अपना address फिल कर लेना है। अब चलिए मैं अपना जो address है वो फिल कर लेता हूँ, तब आपको बताता हूँ नेक्स्ट स्टेप। अब दोस्तों हमने अपने अकॉर्डिंग अपना जो address है वो सही से फिल कर लिया है। अब देखिए select valid supporting document type, यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ पे काफ़ी बार ट्राई किया है address अपडेट करने को लेकर के। तो यहाँ पे एक बार मैंने राशन कार्ड लगाया था, एक बार आ, हमने अपना शायद ड्राइविंग लाइसेंस लगाया था, तो वहाँ पे हमारा जो आधार करेक्शन है वो पता नहीं क्यों रिजेक्ट हो गया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आप अपना जो सर्टिफिकेट होता है कास्ट सर्टिफिकेट, उसे आप अगर जो यूज करते हो तो यहाँ पे चांस बहुत कम होते हैं, कभी भी रिजेक्ट नहीं होता है। लेकिन किसी चांस अगर हो जाए तो मैं कह नहीं सकता, वरना जितने मैंने किए हैं कास्ट सर्टिफिकेट से वो कभी भी रिजेक्ट नहीं हुए, यानी कि जाति प्रमाण पत्र से आप अपडेट करें तो आपको यहाँ पे अपना जो सर्टिफिकेट है वो सिलेक्ट कर लेना है ऑप्शन। तो मैंने जैसे अपना जो ओबीसी सर्टिफिकेट का ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, अब यहाँ पे हमें जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना है। उसे अपलोड करने के लिए view details and upload document, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू कंटिन्यू टू अपलोड इस पर हम क्लिक करेंगे। आपका कास्ट सर्टिफिकेट जहाँ भी है आप वहाँ पे उसे सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब देखिए हमारा जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट अपलोड हो गया है। ध्यान रहे कि ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है ये आपका यहाँ पे दो एम बी से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप इसे J P G, P D F, ठीक है, अपलोड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हमें सिंपल नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। अब दोस्तों जो हमने यहाँ पे अपडेटेड डेटा यहाँ पे जो भरा हुआ है वो यहाँ पे हमें न्यू वाला address शो होगा। तो आपको यहाँ पे अपना address चेक कर लेना है कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यहाँ पे अभी ये प्रीव्यू ऑप्शन है, ओके। उसके जस्ट बाद में हमें ऊपर को स्लाइड करना है। यहाँ पे दो कंफर्ट टिक है, यहाँ पे हमें टिक करना है। इसे टिक करने के जस्ट बाद में अब देखिए हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है नेक्स्ट का, तो आपको सिंपल यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है पेमेंट करने का, you will be charge rate fifty, यानी कि पचास रुपये यहाँ पे हमें पेमेंट करना होगा, जो कि हमारा नॉन रिफंडेबल होता है। अगर यहाँ पे किसी कारणवश ये रिजेक्ट हो जाता है तो यहाँ पे ये जो पैसा है ये रिफंड नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना है। वैसे यहाँ पे हमारा जो Aadhar card करेक्शन है वो कुछ ज़्यादा पेमेंट लग जाता है, लेकिन सेल्फ यहाँ पे हम सिर्फ पचास रुपये में करेक्शन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक राजू पे का है, एक ये यहाँ पे पे यू बीच है। दोनों में से आपको किसी एक पे टिक कर देना है, ठीक है। ये तो पेमेंट गेटवे है, तो यहाँ पे चलिए हम राजू पे को सिलेक्ट कर लेते हैं। मेक पेमेंट इस ऑप्शन पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब देखिए हमारे सामने जो पेमेंट करने का ऑप्शन है वो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने एक यूपीआई का जो क्यूआर कोड है वो आ जाएगा। आप यहाँ पे किसी भी ऐप के माध्यम से फ़ोनपे, पेटीएम या फिर किसी भी ऐप के माध्यम से यहाँ पे इसमें पेमेंट को कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हम फिफ्टी रुपये का जो पेमेंट है वो अभी मैं यहाँ पे डन करता हूँ। देखते हैं आगे का प्रोसेस यहाँ पे क्या होगा, आप लोगों के सामने लाइव होगा जो भी होगा। ओके, तो हमारा पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया है फ़ोनपे से, और यहाँ पे पेमेंट सक्सेस का जो स्क्रीन पे पॉपअप है वो भी हमारे सामने आ गया है। अब ये ऑटोमेटिक क्या हुआ, ये ठीक डन हो गया। यहाँ पे हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेस हो गया है। यहाँ पे आप एक्नॉलेजमेंट जो स्लिप है उसे यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। अब देखिए अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सिंपल आप लोगों के सामने ऑप्शन आता है गो टू डैशबोर्ड, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे आ जाओगे और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हम लॉग आउट हो गए हैं, ठीक है। अब देखिए हम इसे पुनः लॉगिन कर लेते हैं एक बार। तो फाइनली दोस्तों हमारे सामने जो सर्विस डैशबोर्ड है वो आ जाएगा। अब आपको नीचे सर्विस यानी कि जो रिक्वेस्ट होती हैं उसमें आपको आज की जो डेट है जिसमें आपने जो करेक्शन किया है वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि आज मैंने किया है पच्चीस बारह दो हज़ार तेईस, तो आपको कुछ इस प्रकार से वेरिफिकेशन स्टेज देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे हमारे जो स्टेप्स हैं वो यहाँ पे अभी ये जो वेरिफिकेशन स्टेज पे है ये यहाँ पे चेक होगा, तो फिर वैलिडेशन स्टेज होगा और वैसे हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा और करेक्शन हमारा डन हो जाएगा। अगर यहाँ पे रिजेक्ट होता है तो कुछ इस प्रकार से आप लोग देखेंगे कि ये जो है ये वेरिफिकेशन स्टेज पे हमारा रुके यानी कि रिजेक्ट हो जाता है। जैसे कि पहले हमने यहाँ पे नेम करेक्शन किया था तो कुछ डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम होने के कारण ये रिजेक्ट हो गया था, लेकिन यहाँ पे हमने address प्रूफ में ओबीसी सर्टिफिकेट को चूज किया है तो निन्यानवे परसेंट चांस है कि ये रिजेक्ट नहीं होगा, लेकिन एक परसेंट कुछ कह नहीं सकते हैं, इसमें भी कोई टेक्निकल एरर आता है तो ये लोग रिजेक्ट कर देते हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।